आतियात बरतने के निर्देश दिये गए हैं, जेन्यू में तबाम तरीके के आतियात अपनाई जा रहा हैं कोरोना को लेकर सरकार ने अलर्ट जारी किया है और ऐसे में अब से मास्क लगाना फिर से जरूरी होगा खास तोर पर भीड भाड़ वाले इलाकों में देश भर में एक बार फिर कोरोना वायरस का संकट आ सकता है जी हां दोस्तों देश में एक बार कोरोना वायरस का संकट बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है और एक बार फिर कोरोनावाइरस के कारण स्कूल वा कालेज बंद हो सकते हैं जिससे होने वाली बोर्ड परिचा में रुकावटा सकती है यदि स्कूल वा कालेज बंद हुए तो 2023 में होने वाली बोर्ड परिचा रद हो सकती है जिहां दोस्तों 2023 में होने वाली बोर्ड परिच्छा रद हो सकती है क्या बोर्ड परिच्छा रद होगी या नहीं जानने के लिए इस वीडियो के अंत्र तक जरूर बने रहे बोर्ड परिच्छा से जुरी संपूर जानकारी के लिए हमारी चले को सब्सक्राइब करने कमेंट बोक्स में अपना नाम जरूर लिखे जिससे हम आपके बोर्ड से सम्मंदि सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुचा पाए इस बार यूपी बोर्ड का चा दसी और बरावी 2020 का टाइम टेबल भी जारी हो चुका है लेकिन यूपी की योगी सरकार ने इस बार होने वाली बोर्ड परिच्छा में महातुपूर अपडेट को जारी कर दिया है गौर तलब है कई बोर्ड ने दसी और बरावी परिच्छा का टाइम टेबल रिलीस कर दिया है यूपी बोर्ड परिच्छा को लेकर महतुपूर अपडेट जारी हो गई है और कहा जा रहा है इस बार स्कूल वा कॉलेज बंद होए तो सभी छात्रों को बिना परिच्छा के भी पास किया जा सकता है यूपी बोर्ड परिच्छा की तारीक जल्द ही घोसित की जाएगी साथ ही बोर्ड आगामी बोर्ड परिच्छा की तयारियों में लगा हुआ है इस बीच यूपी मेस्पी ने बोर्ड परिच्छा 2023 के लिए जिले में 296 एक जान सेंटर बना दिये है यूपी बोर्ड परिच्छा दस्वी के लिए आवेदन करने वालों को छात्रों का इंतजार और खत्म हो गया है क्योंकि कोरोना बढ़ा तो सभी छात्रों को प्रमोट कर दिया जाएगा मीडिया रिपोर्ड के अनुसार यूपी बोर्ड परिच्छा 2030 के लिए लगभग 69 लाग स्टूडेंट सामिध हो लेकि उम्मीद है जिसमें से 31 लाग से अधिक यूपी बोर्ड मेट्रिक परिच्छा में सामिल होंगे और 27 लाग सात्र यूपी बोर्ड परिच्छा में सामिल होंगे सात्रों को अब ऐसा लग रहा है कि कहीं होने वाली बोर्ड परिच्छा रदना हो जाए इस पर उम्मीद है कोरोने की ये लहर खातरनाक हो सकती है सीबेसी पहले ही गोशला कर चुका है कि दसी और 12 की बोर्ड परिच्छा है 15 फारवरी 2023 से सुरू होगी जबकि प्रेटकल एकजाम 1 जनवरी 2023 से सुरू हो सकते हैं सीबेसी ने फिलहाल डेट सीट जारी करने की तारीख और समय की घोशना नहीं की है लेकिन आम तोर पर परिच्छा से एक महीने पहले दसी और 12 की डेट सीट जारी करता है दोनों का च्छाओं की डेट सीट एक साथ जारी की जाती है इस बार भी उम्मीद है कि डेट सीट एक साथ जारी हो सकती है बोर्ण परिछा से जूरी समपुर जानकारी के लिए हमारी चय courts को सबस्क्राइब करें कमेंट ब्स में अपना नाम जरूर लिखें जिससे हम आपके बोर्ण से समंधि सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँंचा पाए और जैदे जैनकारी करें हमारे इस चीलों को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक कर तुम्हें दोस्तों के साथ जरूर करें धन्य बाद